नमस्कार, Divine Living चैनल में आप सभी का स्वागत है आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सफेद रंग के कप्रे पहनना क्यों अच्छा है ये भगवान दरख खोली हुई उनिवर्स्ची है जिसकी उनिफॉर्म सफेद ड्रेस एक पहचान है सफेद रंग पवित्ता का परतीक है सफेद रंग सभी साथ रंगों से मिलकर बनता है इसमें सभी रंग समाहित होते हैं पीद रंग परिष्टो की ड्रेस है, पवित्ता की लाइट का रिफ्लेक्शन है, सफेद ड्रेस हलकी पन का अनुभव कराता है, क्योंकि ये हर चीज को बहार रिफ्लेक्ट कर देता है, बाकी सब रंग इसे अपने में अब्जॉब कर लेते हैं, एक विद्वा को सफेद ड्र से उस लोक में जाती है, जब दो देश में युद की उपरान शांती समझोता होता है, तब भी सफेद जंडा लराया जाता है, मतलब सफेद रंग शांती का पर्दिक है, सफेद ड्रेस पहने लोगों पर नेगेटिव एनरजी का परभाव कम होता है, सफेद ड्रेस में जो रंग की ड्रेस से दूर रहते हैं जबकि अन्य रंग की ड्रेस से वे चिपके रहते हैं और अंडे छोड़ देते हैं जो अनिक बिमारियों को जनम देते हैं इसलिए हॉस्पिटल में भी सबकी ड्रेस सफेद होती है और बैशिट भी सफेद रखी जाती है अगर कोई अन्य र परसंद है वह सफेद रंग पर ही चड़ा है सारे रंग धूप में उड़ जाते हैं और एक सफेद रंग ही है जो हर समय हर मौसम में खिलता है जब इंसान जनम लेता है जीवन शक्तिरस मा की दूद का रंग सफेद ही है जो दात निकलते हैं सफेद ही है कुछ बनने के लिए स उस चौक का रंग भी सफेध ही है और जिस कौपी की पन्ने पर आपने उसे उतारा वह कागज का रंग भी सफेध ही था और आपने अपने मन बुद्धी में जो रंग भर रखे है वह भी सफेध ही है और जब आप गोड़े होंगे तो आपके बालों का रंग भी सफेध होगा जब दुनिया से उठेंगे तो चादर भी सफेधी उड़ाई जाएगे और आखिर में धर्ती पर कुछ छोड़के जाएगे तो उस राख का रंग भी सफेधी होगा और अपने घर परमधाम में एंट्री भी वाइट फरिश्टों की होती है सफेधन की पुशाग पहनना अपने अस्तित से जोड़ना है आज की लिए इतना ही धन्यवाद